बाप पे तो कोई गाना भी नहीं गाता। जब बाप जिंदा होता है ना तो घर की हर छोटी महफिल भी बहुत बड़ी होती है।
बहुत याद आ रहा है।
अपना स्पाइडरमैन, वो भी ब्लैक वाले, अपना तारुफ कराएं ज़रा, आप है कौन भाई?
आओगे जब तुम हो साजना, अंगना फूल खिले। आओगे जब तुम हो साजना, अंगना फूल खिलेंगे। बरसेगा सावन, बरसेगा सावन, झूम झूम के दो दिल ऐसे मिले।
यार ये आपकी आवाज़ मेरे को कोई सुनीली लगती है ज़रा।
आप
ये
आपने आवाज़ भी सुनी भी मेरी, आप मुझे जानते भी हैं।
हैं, ये मास्क उतारो भाई, मोज़ा पहना हुआ है मुंह पे, क्या पहना हुआ है, उतारो। उड़ तेरी, अबे तुम Joker singer थे ना, ये spiderman singer कब से बन गए?
जी। वर्दी फट गई थी।
वर्दी फट गई थी?
जी।
अबे तो वर्दी फट गई थी तो मतलब वो हीरो ही चेंज कर दिया।
जी हाँ, बच्चों को स्पाइडरमैन ज़्यादा पसंद है।
अच्छा, ये बात तुम्हें कब पता चली कि बच्चों को जोकर नहीं पसंद और स्पाइडरमैन ज़्यादा पसंद है?
अभी
अभी? यार क्या मतलब तुम्हारी आवाज़ में दर्द है, हैं क्या सुरीले हो, ये दर्द कहाँ से लाते हो?
दर्द
क्या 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 सोच के ये दर्द आता है तुम्हारे जहन में?
दर्द तो अंदर होता है इंसान के।
दर्द अंदर है, तुम्हें किस चीज़ का दर्द है बताओ? लोग पूछते हैं यार आरिफ की आवाज़ में इतना दर्द क्यों है, बताओ किस चीज़ का दर्द है,
यार ये बहुत बड़ा दर्द है, ज़िंदगी का दर्द है, ये वालिद का दर्द है।
कौन सा दर्द है बताओ? बीमार है,
नहीं नहीं, वो दुनिया में नहीं है।
इस दुनिया में नहीं है, उनका दर्द है।
जी जी
हाय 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 हाय। और मैं आपको एक बात बताऊं, सच्चा यार ही वही है, है ना?
बिल्कुल।
दर्द है मतलब है, बाप का दर्द है।
जी जी
और मज़े की बात यह कि सच्चा यार ही बाप है।
बिल्कुल।
बाप को हमारे माशरे में बड़ा अंडर एस्टिमेट किया जाता है, माँ को तो फिर रुतबा मिल जाता है, लेकिन अब आप देखें ना, बाप पे तो कोई गाना भी नहीं गाता है ना।
बिल्कुल। बिल्कुल।
माँ मुझको झूलाओ ना झूला रे, और तेरी परवाह करता हूँ मैं माँ, माई तेरी चूंदरिया लहराए। कभी ये तूने गाना सुना कि अब्बा तेरी धोती मुझे बड़ी याद आए, हैं अब्बा तेरी डांट मुझे बड़ी याद आए, है ना?
नहीं नहीं,
तो कैसे याद आते हैं अब्बू? मतलब कितने साल के थे जब अब्बा का इंतकाल हो गया?
तकरीबन छः साल हो गए।
छः साल।
जी।
अब जब याद कर रहे हो आज तो फिर सही से याद कर लो, कुछ हो जाए, एक और चीज़ हो जाए बाप के नाम।
ऐसा भी होता है अक्सर जब जब याद वो आए, छा जाते हैं इन पलकों पे उसकी नज़र के साए। जब भी सुनाऊं खामोशी मासूम से उसकी बातें, कैसे दिल सुलगते हैं ये बीते चैन वो रातें। ये उसका रूठ जाना मेरा उसको मनाना, बहुत याद आ रहा है, बहुत याद आ रहा है, रुलाए जा रहा है। हो यारा वे यारा वे, हो यारा वे यारा वे।
जब बाप जिंदा होता है ना तो घर की हर छोटी महफिल भी बहुत बड़ी होती है, है ना।
बड़ी होती है,
गली में टेंट लगा के निकाह कर लो, मज़ा आ जाएगा आपको, अब्बू साथ हैं।
सही,
और जब बाप नहीं है तो बहुत बड़ी महफिल भी ना आपको छोटी सी लगेगी।
बिल्कुल
कर ले तू तीन लाख का खाना, चार लाख का हॉल, तू रख ले शादियों में रस्म जूता छुपाई, लेकिन एंड में तू यही बोलेगा यार अब्बू कहाँ है भाई, <laughs> है ना।
सही, बिल्कुल।
तो अब्बू जब थे तो मारते थे, डांटते थे, क्या बात याद आती है अब्बा की?
अब्बू की डांट ही याद आती है।
डांट याद आती है। अच्छा, वो डांट सही थी?
जी जी, सही थी वो, बिल्कुल जायज़ थी उनकी।
ये कितने साल बाद पता चला कि अब्बा की डांट सही थी?
फौरी आपको पता है, पहले तो जब हयात थे कुछ भी नहीं होता था, जब इंतकाल के बाद तो आपको पता है फिर हर बात उनकी याद आती है।
Exactly my point. जब बाप जिंदा होता है ना तो पता ही नहीं चलता, उसकी अहमियत का पता ही नहीं चलता, है ना। लेकिन जैसे ही आप कब्र में उतारते हो तब लग पता जाता है कि बाप की अहमियत क्या है, है ना।
बिल्कुल
तो कुछ और हो जाए यार, कुछ। अब अब तूने ये महफिल मैंने शुरू तो किसी और तरीके से करी थी, लेकिन तूने मेरी गाड़ी कहीं और मोड़ दी है, और जिस तरफ तूने मेरी गाड़ी मोड़ी है, अब मैं चाहता हूँ मैं उस सड़क की हाईवे पे जाके पहाड़ पे चढ़ जाऊँ, कुछ और हो जाए, ज़रा दर्द भरा हो जाए कुछ।
बिल्कुल। ढूंढ उजड़े हुए लोगों में वफा के मोती, ढूंढ उजड़े हुए लोगों में वफा के मोती, ये खजाने तुझे मुमकिन है खराबों में मिले, जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिले।
हाय हाय हाय,
अब के हम बिछड़े तो शायद।
हाँ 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 हाँ, वाह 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 वाह। अच्छा, अब तू एक चीज़ देख, माँ जो है अपने बच्चे को अपनी कमर पे बिठाती है ताकि उसका बच्चा वहाँ तक देखे जहाँ तक वो खुद देख सकती है।
सही।
लेकिन बाप हमेशा अपने बच्चे को ना अपनी यहाँ बिठाता है, ऊपर कंधे पे, हैं कांधे पे।
कंधे पे,
क्यों? वो चाहता है कि उसका बच्चा वहाँ तक देख सके जहाँ तक वो खुद नहीं देख सकता।
वाह वाह, बिल्कुल।
वो एक ही तो इंसान है जो चाहता है कि यार हमारा मेरा बच्चा मुझसे ज़्यादा कामयाब हो।
एक आह भरी होगी हमने न सुनी होगी, जाते जाते तुमने आवाज तो दी होगी।
चिट्ठी न कोई संदेश जाने संदेश जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए।
कोई संदेश, चिट्ठी न कोई संदेश, तो कौन से दे कहाँ तुम चले गए, कहाँ तुम चले गए।
हाय हाय, अब कहाँ तुम चले गए हैं। तो ये तो यार Fathers Day हो गया आज तो है। <laughs> तो यही है भाई। हाँ, आ, जिसका बाप जिंदा है वो उसकी कदर करें, और जिनके मर गए वो कब्र पे जाके उनकी फातिहा पढ़ें, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआएं करें, उनके नाम पे खर्च करें, और जिसके ज़िंदा है वो कदर करें। मैसेज ये है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम तो नहीं ला सकते ना वापस अपना बाप, ला सकता है तू?
नहीं,
मैं तो नहीं ला सकता। लेकिन जिनके हैं, अगर किसी बात पे लड़े हुए हैं तो जाएं, अब्बा बैठे हैं बराबर वाले कमरे में, माफ़ी मांग लें जाके। कोई एक ऐसी बात जो उन्होंने करने को आपको बोला है और आप नहीं कर पा रहे, तो अभी कर ले फ़ौरन जाके, वक्त है ना, निकला तो नहीं है।
बिल्कुल।
सर मैं ये कह रहा हूँ कि बाप की कदर ना बाप के जाने के बाद होती है।